देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ।
खिताब पर कब्जा कर 17वीं चैंपियन क्रिकेट ट्रॉफी की सिरमौर बनी इटावा टीम। सीसवाली बहुप्रतीक्षित प्रतियोगिता 17वीं चैंपियन ट्रॉफी का फाइनल दर्शकों की भारी तादाद के बीच महाकाल क्लब इटावा व अंता स्पोर्ट्स के मध्य खेला गया। उम्मीद के मुताबिक फाइनल धमाकेदार हुआ। पहले टॉस जीतकर इटावा ने फील्डिंग करने का फैसला लिया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी अंता स्पोर्ट्स ने अरविंद के 46 और दिलीप के 31 रन की मदद से निर्धारित 20 ओवर में एक सौ उनहत्तर रन बनाए। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरी इटावा टीम ने शुरुआत बहुत धमाकेदार की। मात्र छह ओवर में इक्यानवे रन सलामी जोड़ी ने जोड़े, जिसमें ऋषि ने 22 गेंद पर लगातार छह छक्कों की मदद से छियासठ रन बनाए। अंतिम क्षणों तक चले मैच ने दर्शकों की साँसें रोके रखी और इटावा ने मात्र एक विकेट से इस मैच को जीता। समापन समारोह की मुख्य अतिथि प्रधान चंद्रकांता मीना पंचायत समिति मांगरोल थी। अध्यक्षता सरपंच एम इदरीश खान ने की। विशिष्ट अतिथि एसएचओ राजपाल सिंह तंवर सीसवाली, कांग्रेस पीसीसी सदस्य हंसराज मीना, भारत माता कॉलेज निदेशक अरमान मलिक, अंता नगर पालिका चेयरमैन मुस्तफा खान, दीपक पारेता इटावा, पूर्व सरपंच चंद्रप्रकाश मीना घोड़ी गाँव, भाजपा नेता नरेश गोयल, बनवारी लाल बैरवा, गोपाल शर्मा थे। अतिथियों का स्वागत प्रतियोगिता अध्यक्ष Radheshyam Nagar, general referee Abdul Salam, PET Mankchand Meena, Pradeep Meena, Inayat Hussain, Rafiq Bhati, Salim Shah, Jagdish Meena, Mukesh Gochar, Kalu Pathan, Yusuf Khan, Mukesh Chopdar, Mehboob Khan ने किया। समापन समारोह में विजेता टीम को पारितोषिक के तौर पर इकतीस हजार रुपये का नकद पुरस्कार व चमचमाती ट्रॉफी व प्रत्येक खिलाड़ी को इनाम, उप विजेता टीम को पंद्रह हजार रुपये नकद व ट्रॉफी तथा प्रत्येक खिलाड़ी को आकर्षक इनाम दिया गया। प्रतियोगिता में सहयोगकर्ताओं, निर्णायक दल, स्कोरर, कमेंटेटर को उत्कृष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया। देखते रहिए देशहित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ। आप सभी का हार्दिक आभार, धन्यवाद।